Welcome to my channel. मेरा नाम है मृदुला और आज का हमारा टॉपिक है filter aids and filter media. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम फ़िल्टर एड के बारे में बात करेंगे। तो फ़िल्टर एड्स जो है वो बेसिकली एड्स यानी कि जो फिल्ट्रेशन को इंक्रीज़ करता है, जो उसको सपोर्ट करता है, उसे हम एड्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये फाइनली डिवाइडेड मटेरियल होता है जो कि लिक्विड जिसको कि फ़िल्टर किया जाना है उस उसमें ऐड किया जाता है। इसको ऐड करने की वजह से जो केक की परमेबिलिटी है और जो पोरोसिटी है वो इंक्रीज़ हो जाती है, और जिसकी वजह से जब फ़िल्टर मीडियम जो यूज़ करते हैं, सपोज़ करिए हम ये फ़िल्टर मीडियम यूज़ कर रहे हैं और केक जो है अगर वो जाके पूरी तरह से डिपॉजिट हो जाएगा तो वो जो पोर्स होंगे फ़िल्टर मीडियम के, उसको क्या करेगा, वो चोक कर देगा, जिससे कि फर्दर फिल्ट्रेशन नहीं होगा। तो उस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए जिस भी लिक्विड को फ़िल्टर करते हैं उसमें ये ऐड करते हैं ताकि ये केक की परमेबिलिटी यानी कि ईजिली केक के थ्रू जो है वो लिक्विड पास हो सके और उसकी पोरोसिटी, अगर वो पोरस हो जाएगा केक तो उससे भी लिक्विड ईजिली पास हो सकता है, तो उसको ये इंक्रीज़ कर देता है जिससे कि ब्लॉकेज नहीं होता है, ठीक है। यानी एक तरह से कह सकते हैं कि जो फिल्ट्रेट होता है यानी जो लिक्विड सेपरेट हो रहा है उसके जो रेजिस्टेंस को है वो रिड्यूस कर देता है, मतलब वो ईजिली फ्लो कर सकता है आपको फिल्टर मीडियम से, ठीक है। तो ये जो फिल्टर एड्स होते हैं वो दो तरीके से यूज़ किए जाते हैं, या तो प्री कोट लेयर फॉर्म कर दिया जाता है फिल्टर मीडियम, यानी ये फिल्टर मीडियम है इसी के ऊपर एक प्री कोट लगा दिया जाता है जिससे कि जो फिल्ट्रेट है उसकी क्लैरिटी बढ़ जाती है, या तो फिर जो भी लिक्विड है उसमें ऐड कर दिया जाता है जिससे कि वो फ्लो रेट जो है वो इंक्रीज हो जाए। अब देखते हैं कि जो फ़िल्टर एड यूज़ किया जाता है उसके क्या कैरेक्टरिस्टिक हैं। तो ये जो फ़िल्टर एड्स हैं वो वेट में लाइट होने चाहिए और केमिकली इनर्ट होना चाहिए। केमिकली इनर्ट इन सेंस जो भी फ़िल्टर मीडियम है ना उसके साथ रिएक्ट करे या जो भी लिक्विड को हम फिल्टर करने वाले हैं उसके साथ भी वो रिएक्ट ना करे, ठीक है। उसके अलावा ये जो फ़िल्टर केक फॉर्म करे जब भी लिक्विड में ऐड हो तो उसमें पोरोसिटी काफ़ी हाई हो जिससे कि जो भी इनिशियल लिक्विड है वो ईजिली पास कर सके फ़िल्टर मीडियम से, और जो है स्पेसेस जो आपकी बने, मतलब जो पोरोसिटी ये इंक्रीज़ कर रहा है तो जो स्पेसेस हो वो इतने सफिशिएंट हो कि ईजिली उसमें से लिक्विड फ्लो कर सके, ठीक है। और जो भी सॉलिड पार्टिकल्स है वो सरफेस पे इकट्ठा हो सके।
जो पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन हो वो कुछ इस तरह से हो कि जो प्री कोटिंग अगर फिल्टर मीडियम के ऊपर अप्लाई किया गया है तो वो भी ईजिली वहाँ से मतलब कि पास हो सके जो भी फिल्ट्रेट है, ठीक है। अब जो फिल्टर एड्स कॉमनली यूज़ किए जाते हैं वो है डायटमेसियस अर्थ, जिसे कि किसलगुअर भी बोलते हैं, talc, charcoal, asbestos, paper pulp, bentonite या फुलर अर्थ। ये कॉमनली यूज्ड है, जिसमें सबसे ज़्यादा डायटमेसियस अर्थ जो है वो यूज़ किया जाता है। फिल्टर एड्स जो है वो काफ़ी क्लियर होते हैं और काफ़ी वर्सेटाइल है, यानी कि जो फिल्ट्रेट मिलता है वो भी हमें क्लियर मिलता है। डिसएडवांटेज की बात करें तो जो कलर सब्सटेंसेस है कभी-कभी वो जो फिल्टर एड के ऊपर एब्जॉर्ब हो जाते हैं, उसकी वजह से वो कलर सब्सटेंसेस रिमूव हो जाते हैं। साथ ही कुछ एक्टिव इंग्रेडिएंट जैसे एल्कलॉइड्स वगैरह जो है वो भी आपको फिल्टर एड्स के ऊपर एब्जॉर्ब हो जाते हैं। कभी-कभी फिल्टर एज जो है वो सॉल्युबल आयरन सॉल्ट्स को कंटामिनेट कर देता है, जिसकी वजह से जो सेंसिटिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं जिस भी लिक्विड में वो डिग्रेड होने लगते हैं। अब हम बात करेंगे फिल्टर media, यानी कि फिल्टर एड तो आपकी सॉल्युबिलिटी इंक्रीज कर रहा था, पोरोसिटी इंक्रीज कर रहा था, जिससे कि फिल्टर फिल्ट्रेट ईजिली यानी लिक्विड जो है वो ईजिली पास हो रहा था और सॉलिड कंटेंट सेपरेट हो जा रहे थे। तो और फिल्टर media वो है जिसके थ्रू ये फिल्ट्रेशन कैरी होता है, ठीक है। तो जिस सरफेस पे सॉलिड्स जाके डिपॉजिट होते हैं किसी भी फिल्ट्रेशन प्रोसेस में, उसको बोलते हैं फिल्टर media. ये एक तरह से मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है फिल्टर केक, यानी कि जो भी सॉलिड है उसके लिए, और आ, सारे सॉलिड्स को कलेक्ट कर लेता है। एक फिल्टर media के कुछ कैरेक्टरिस्टिक होने चाहिए जिससे जिसके हिसाब से उसे आइडियल कंसिडर करेंगे। तो उसमें जो है वो इतनी कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि वो बिल्कुल ही क्लियर फिल्ट्रेट जो है वो फिल्टर करे, और उसका जो प्रोडक्शन रेट है वो भी काफ़ी एडिक्वेट होना चाहिए, यानी कि किसी तरह से आ, कोई भी रुकावट नहीं होनी चाहिए, उसके पोर्स के थ्रू ईजिली जो भी लिक्विड है वो पास कर सके। किसी तरह का लॉस नहीं होना चाहिए फिल्टर media का, यानी कि अगर उसको फिल्टर media को वापस क्लीन किया जा रहा है तो आ, ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसके पार्ट्स या फिर उसके रेसे जो है वो सेपरेट हो या फिर किसी तरह से कोई भी लॉस हो फिल्टर media का। उसके अलावा ये मैकेनिकल स्ट्रेसेस को विथस्टैंड कर सके, यानी कि जब भी फिल्टर केक डिपॉजिट होगा तो वो प्रेशर अप्लाई करेगा तो उस चीज़ को ये स्टैंड कर सके, ऐसा फिल्टर मीडियम होना चाहिए, यानी कि वो ब्रेक ना करे, क्रैक ना करे, इस तरह का होना चाहिए। किसी तरह का वो केमिकल या फिजिकल इंटरेक्शन ना करे उन फिल्टरेट के कंपोनेंट्स के साथ, नहीं तो फिर आपको वो फिल्ट्रेट क्लियर या एक्यूरेट नहीं मिलेगा। इसके अलावा जितने भी सॉलिड्स प्रेजेंट हैं जिसके लिए फिल्ट्रेशन कैरी कैरिड आउट किया जा रहा है उससे क्लॉगिंग नहीं होना चाहिए, ठीक है। यानी कि जैसे ही फिल्ट्रेशन स्टार्ट किया और उसके पोर्स क्लॉग हो गए तो फिल्ट्रेशन प्रोसेस तो कंप्लीट नहीं हो पाएगा, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए।
उसके अलावा जो फ़िल्टर मीडियम है, वो केक को ईजिली डिस्चार्ज कर सके और साथ ही ओवर एक्सपेंसिव ना हो, यानी कि इतना कॉस्टली भी ना हो कि उसको अफोर्ड करना मुश्किल हो। ठीक है, अब है टाइप्स ऑफ़ फ़िल्टर media जो कि कॉमनली यूज़ किए जाते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है फ़िल्टर पेपर। तो ये फ़िल्टर पेपर जो है बहुत ही फाइन सॉलिड्स को ईजिली रिटेन कर लेता है और लिक्विड्स को क्लैरिफाई करने के लिए काफ़ी यूज़फुल होता है, जिसमें कि सॉलिड कंटेंट काफ़ी कम होते हैं। ये अलग अलग ग्रेड्स में अवेलेबल होता है, इसके शेप्स अलग होते हैं, साइजेस अलग होते हैं और इसकी परमेबिलिटी भी डिफरेंट डिफरेंट होती है, यानी कि ये सर्कुलर, कोन, स्क्वायर, रेक्टेंगल अलग अलग शेप्स में आपको मार्केट में अवेलेबल है। मेम्ब्रेन फ़िल्टर जो है ये बेसिकली प्योर सेलुलोज या सेलुलोज डेरिवेटिव, खास करके सेलुलोज ईस्टर या फिर नायलॉन, टेफ्लॉन, पॉलीविनाइल क्लोराइड या फिर सिल्वर का बना हुआ अवेलेबल है मार्केट में। ये माइक्रो फिल्ट्रेशन यानी कि माइक्रोमीटर जो पार्टिकल्स बहुत स्मॉल होते हैं, नैनोमीटर माइक्रोमीटर के साइज़ में, उसके लिए यूज़ किया जाता है और बेसिकली ये स्टेराइल सॉल्यूशन के प्रिपरेशन में यूज़ करते हैं। इसकी जो थिकनेस होनी चाहिए वो 50 टू 200 माइक्रॉन होनी चाहिए और ये मिलियंस ऑफ पोर्स प्रेजेंट होने चाहिए पर स्क्वायर मीटर, ताकि जो फिल्ट्रेशन है वो आपको ईजिली कैरिड आउट हो जाना चाहिए। ठीक है, इसके जो पोर्स है वो यूनिफॉर्मली साइज्ड होने चाहिए, जिनका साइज 0.05 से लेके 14 माइक्रॉन तक होना चाहिए। प्री फिल्ट्रेशन हमेशा रिक्वायर्ड होती है क्योंकि इस मेम्ब्रेन फिल्टर्स में क्लॉगिंग के चांसेस ज़्यादा होते हैं। थर्ड जो है फिल्टर media वो है कॉटन फाइबर्स। ये small placed absorbent cotton wool को यूज़ किया जाता है फिल्ट्रेशन के लिए और इसको बेसिकली जो फनल होता है इस तरह का उसके नेक में यहाँ पे इंसर्ट कर दिया जाता है। जो लार्ज पार्टिकल्स होते हैं एक्सट्रानियस मैटर के, उनको रिमूव करने के लिए काफ़ी यूज़फुल है क्योंकि ईजिली यहाँ से क्लियर लिक्विड मिल जाता है। रिपीटेड फिल्ट्रेशन जब ये यूज़ करते हैं तो उसकी ज़रूरत हो सकती है कि सपोज बहुत ही फाइन पार्टिकल्स जो है वो लिक्विड के साथ पास कर सकते हैं। नेक्स्ट है ग्लास वूल। ये जो है बहुत ही हाईली रिएक्टिव और करोसिव सॉल्यूशन को फिल्टर करने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे स्ट्रॉन्ग एसिड, अल्कलीज और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। इसमें जो है नॉर्मल केमिकल रिएक्शन के लिए काफ़ी रेजिस्टेंट होता है, ये रेजिस्टेंट होता है मतलब इसके साथ ग्लास के साथ वो रिएक्ट नहीं करते हैं और कभी कभी लेकिन चांसेस होते हैं कि ये फिल्ट्रेट को कंटामिनेट कर दे। नेक्स्ट है एस्बेस्टस। ये tightly compress shredded asbestos pad होते हैं, ये वेरियस साइज में अवेलेबल होते हैं। इनको ग्लास वूल के नीचे रखा जाता है, मतलब उसके नीचे प्लेस कर दिया जाता है और ये फ्रिक्वेंटली इसलिए नहीं यूज़ किया जाता है क्योंकि ये फिल्ट्रेट के साथ अल्कलाइन रिएक्शन प्रोड्यूस कर सकता है या फिर कुछ कैल्शियम मैग्नीशियम रिलीज करके ये इनकॉम्पेटिबिलिटी प्रोड्यूस कर सकता है। कभी कभी एक्टिव सब्सटेंसेस जैसे अल्कलॉइड्स वगैरह ईजिली एब्जॉर्ब हो जाते हैं एस्बेस्टस के ऊपर और ये एस्बेस्टस फाइबर्स जो है कभी कभी फिल्ट्रेट में भी एंटर हो जाता है, मतलब फिल्ट्रेशन फिल्ट्रेशन के टाइम इसके जो है ये फिल्ट्रेट में आ जाएगा।
तो लार्ज स्केल फिल्ट्रेशन ऑपरेशन के लिए सैंड फिल्टर्स यूज़ किया जाता है, जिसमें बेसिकली आपको लेयर्स प्रेजेंट होते हैं सैंड, स्टोन और ग्रेवल के, यानी सबसे ऊपर सैंड होता है, सैंड के नीचे स्टोन होता है और स्टोन के नीचे आपको ग्रेवल्स होते हैं और इस तरह का लेयर बना के फिल्ट्रेशन कैरी आउट किया जाता है लार्ज स्केल पे। बट बेसिकली बर्कफील्ड और चैम्बरलैंड फिल्टर्स जो है वो बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर्स के एग्जाम्पल है और इसमें जो फिल्टरिंग एजेंट होता है वो हॉलो सिलेंडर या फिर कैंडल होता है आपको अनग्लेज्ड पोरस पोर्सलिन या फिर डायटमेसियस अर्थ का। तो ये था अबाउट आपका filter aid and filter media के बारे में। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और कमेंट करें। Thank you for watching.